तो हेलो गाइज, इंडियन पोस्ट पेमेंट बेंक की तरफ से एक नया पोटल लांच कर दिया गया है जिसके थुरू आप घर बैठे अपने मुबाइल नमबर को अपने अधार काड के साथ लिग करवा सकते हैं और साथ ही आप यहाँ पे अपने मुबाइल नमबर को अपडेट भी करवा सकते हैं यानि कि आप यहाँ पे अपने मुबाइल नमबर चेंज भी करवा सकते हैं और इसके साथ साथ आप यहाँ पे किसी भी बच्चे का अधार काड भी बनवा सकते हैं इसके अलामत भी आप इसमें बहुत सारी सर्विस मिल जाती हैं ये आप अच्छा पोर्टल यहां पर लाँच कर दिया गया है जिससे आप यहां पे घर बैठे हैं अपने सारे काम को यहां पर करवा सकते हैं आपको यहां पर करना किया कि अवल आपको यहां पर एक application फिल अप करके और यहां पर upload कर देनी आपको यहां पर जो भी काम कराना चाहते हैं आपको सारा process यहां पर कर दिया जाएगा अगर आप यहां पे अधार कार्ड के साथ अपने मुवाईल नंबर लिंक करवाना चाहते हैं तो आपके मुवाईल नंबर लिंक कर दिया जाएगा को सबसे पहले आपको इस पॉर्टल पर आ जाना है Triple C dot step dot gov.in यहाँ पर आने के बाद आपको सबसे पहले से देक्सटॉप đang sex all पे कर लेना यहां फिली कर के ओके आप यहां पर देख सकते हमारा यहां फिर्डीक्तॉप पहले से यहां पर है इसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्सर में मिल जाएगा वहां से आप डारेक्ट इस पोर्टल पर आ सकते हैं यहां पर आने के बाद आप यहां पर इसका इंटरफेस देख सकते हैं आपको यहां पर कुछ तरीके से इसका इंटरफेस आपको यहां पर सो होने वाला ह अब चलिए मैं आपको यहां पर बदा देता हूँ कि आपको यहां पर form fill आपकर करकरके किस तरीके सरो Nep add करना और किस तरीके से आप कर मुबायल लमबर अबडेट होगा लिंग होगा तो सबसे पहले आपको यहां पे अपना नाम डाल देना है यहां पे आपको अपना पूरा एड्रस डाल देना है जिसके लिए भी आप यहां पे कुछ भी करवाना चाहते हैं कुछ भी चेंज करवाना चाहते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे अपने एरिया का पिन कोड डाल देना है यहाँ पे आप अपना email address भी डाल सकते हैं इसकी कोई भी जरूरत नहीं है उसके बाद आपको यहाँ पे अपना mobile number डालना होगा जिसे भी आप यहाँ पे लिंक करवाना चाहते हैं तो अगर आप यहाँ पे अधार कार्ट में कुछ भी करवाना चाहते हैं मालेजी यह mobile number डालना चाहते हैं अपडेट करवाना चाहते हैं या फिर आप यहाँ पे एक नए अधार कार्ट बनवाना चाहते हैं किसी भी बच्चे का तो आपको इस option पे click कर देना है आई पी पी अधार सर्विस आपको इस option पे click कर देना है उसके बाद आपको यहां select वाले option पे click कर देना है आप यहां पे देख सकते हैं आपके सामने यहां पे दो option उपन हो जाएंगे अगर आप यहां पे किसी बच्चे के लिए अधार कार्ट बनाना चाहते हैं यानि कि जिसकी उमर 5 साल से कम है अगर आप उसके लिए अधार कार्ट बनाना चाहते हैं तो आपको पहले option पे click कर देना है और अगर आप यहां पे अधार कार्ट के साथ पर flavored Link कर्वाना चाहते हैं अपना EMAIL लिंग कर्वाना चाहते हैं तो आपको दूसरaken उप्सण पर कलिक कर देना है तो हम यहां पर लिंग करवाना चाहते हैं इसलिए हम दूसरे option पर QLK करें गे उसके बाद आप यहां पर देख सकते हमारी दोनों सर्विस यहां पर सेलेक्ट हो जोगी यह साइड डिटेल आपको बिल्कुल सही तरीके से फिल अप करने के बाद आपको request OTP के option पर किलिक कर देना है उसके बाद आपको mobile number पर एक OTP send कर दिये जाएगा जिसे आपने यहां पर application में डाला था OTP को आपको यहां पर डाल देना यहां पर डालने के बाद आपको confirm service request के option पर किलिक कर देना है उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं लिख के आचुक है request submit successfully और साथ ही आपको यहां पर एक reference number भी जनरेट हो जाता है अपको इसे कहीं भी copy करके रख लेना या फिर आपको इसे कहीं भी लिख कर लेना है अब आपको यहां पर अपना status चेक करने के लिए आपको यहां पर click कर देना है click to track your request उसके बाद अब आपको यहां पर अपना mobile number डालना होगा इस्टेटास आप यहाँ पर देख सकते हैं। अभी हमामारी इस्टेटास यहाँ पे pending है क्योंकि अभी अभी हमने यहाँ पर request की है comment आप यहाँ पर देख सकते हैं comment अभी यहाँ पर blank है by the way अगर आपके application यहाँ पर reject कर दी जाती है यानि कि जो भी आपकी Post Office लगती है आपकि Post Office में आपकी application यहाँ पर send कर दी जाएगी उसके बाद आपके application को यहाँ पर check up किये जाएगा अगर आपकी application सही होती है उसके बाद आपके application को यहाँ पर accept कर लिए जाएगा फिर post office से एक person आएगा आपके घर पे उसके बाद सारी चीज़े यहां पे चेक करेगा उसके बाद आपके यहां पे बायय OMETRIC के जएगी तो आपके अजार कार्ड में ऊबायल नमबर आपके लिंक कर देगा मैं आपको बता दो कि इस Service का नाम है Douristep Service आपका सारा प्रोसेस आपके घर पे होने वाला है कहा कि अभी यहां पी एक अंफर्म नहीं कि आपको यहां पर कितना time लगने वाला है और आपको यहां पर कितने पैसे payment करने पड़ेंगे फिलाल यह service यहां पर genuine है तो आप यहां से अपने अधार काड को लिंक भी करवा सकते हैं अपने अधार